Welcome back to channel dear student. उम्मीद है कि आप सभी तैयार होंगे इस मॉक टेस्ट को देने के लिए। ये संडे सेवन नंबर का टेस्ट है, तो चलिए इसको शुरू करते हैं। और यहाँ पर इसको शुरू करने से पहले आपसे एक चीज़ बोलेंगे कि आप Instagram पे हमें ज़रूर फॉलो करें, ठीक है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या कि फिर द Sudheer Pandey आप सर्च कर सकते हैं Instagram पे। यहाँ पे बहुत सी चीज़ आपके लायक मिलेगी डेफिनेटली, और वहाँ पे आपके क्वेश्चंस का डाउट भी आप डायरेक्टली पूछ के उसका पता कर सकते हैं। आज की इस वीडियो का जो आंसर होगा वो हम तुरंत बता देंगे, यानी कि आपको क्वेश्चन पढ़ने के बाद थोड़ा सा समय देंगे, आप अपने हिसाब से उसका आंसर कर लीजिएगा और तुरंत यहीं के यहीं इसको मिला करके आप कमेंट बॉक्स में लास्ट में कमेंट करके बता दीजिएगा कि आपके कितने क्वेश्चन सही हुए, ठीक है। चलिए, बहुत से बच्चे कह रहे थे कि सर आप Instagram पे भेजते हैं, ऐसे वैसे करते हैं, एक से दो दिन लगता है और आप अपना फॉलोअर बढ़ाना चाह रहे हैं Instagram पे, इसलिए आप इस प्रक्रिया को करते हैं। तो नहीं, अगर आपको ऐसा लग रहा है तो ठीक है, तुरंत आज ही अभी इसी वक्त आपको रिजल्ट बता दिया जाएगा। आप अपना कमेंट बॉक्स में कर दीजिएगा, और अगर आपको अच्छा लगेगा या आपका मन करेगा तब आप Instagram पे जाइएगा, फॉलो कीजिएगा और अपने डाउट्स पूछिएगा। चलिए, बाकी सब बातों को एक तरफ करते हुए पहले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। पहला फाइंड the error से क्वेश्चन आपके सामने है। Hardly had he come out of the cinema cinema hall then the bomb exploded and shattered the hall completely. अब यहाँ पर आपको बताना है कि किस पार्ट में है और आपके पास समय है, और जो समय आपके पास है वो समय शुरू हो गया है। इस समय के दौरान हम बीच-बीच में आपको ऐसे ही चीज़ें बोलते रहेंगे, बहस करते रहेंगे ताकि आप डिस्टर्ब होते रहें, क्योंकि एग्जाम में आपके ऊपर अलग तरह का प्रेशर रहता है, तो उस प्रेशर के बदले यहाँ पर हम आपको डिस्टर्ब करने की कोशिश करते रहेंगे और हमारी बातों के बीच आप अपने आंसर को सर्च करेंगे, खोजते रहेंगे, बिना किसी बुक के हेल्प के, बिना किसी गूगल के हेल्प के। चलिए, तो यहाँ पर अगर आपने सोचा है कि ऑप्शन नंबर बी, तो बिल्कुल सही सोचा है, क्योंकि देखिए हार्डली और स्कार्सली के बाद, हार्डली और स्कार्सली के बाद वेन का प्रयोग आता है, then का प्रयोग नहीं आता है। यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, then का प्रयोग कब आता है? जब नो सूनर होता है, नो सूनर के बाद then होता है, ठीक है। तो यहाँ पर then लिखा हुआ है, ये कंप्लीटली गलत है। यहाँ पर हार्डली आया है तो यहाँ पर वेन होगा, W H E N. Hardly या कि फिर स्कार्सली होता है तो उसके साथ वेन का प्रयोग किया जाता है। छोटा सा एरर था लेकिन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जब भी हार्डली, स्कार्सली, नो सूनर जैसे शब्द आए तो आप बिल्कुल अलर्ट हो जाइए। 95% चांसेस रहते हैं कि गलती वहीं पर होगी। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। फाइंड the error से अगला question, my grandfather used to go for a walk every morning. यहाँ पर आपको बताना है किस पार्ट में एरर है। समय आपका शुरू हुआ, क्वेश्चन जैसे ही हम पढ़ लेते हैं वैसे ही आपका समय शुरू हो जाता है और आप इसको देखते रहिए, देखते रहिए कि कौन सा सही है, कौन ऑप्शन सही है, किस ऑप्शन में गलती है।
चलिए ज़्यादा समय नहीं देंगे। अगर आपको लग रहा है कि ऑप्शन नंबर ई यानी कि नो एरर, तो बिल्कुल सही लग रहा है, क्योंकि यहाँ पर कह रहा है कि मेरे दादाजी यानी कि ग्रैंडफादर रोज सुबह टहलने जाया करते थे, तो इस सेंटेंस में किसी भी प्रकार की एरर नहीं है। किसी भी आदत को शो करने, पास्ट की आदत को शो करने के लिए यूज्ड टू का प्रयोग किया जाता है। ये बहुत ही बढ़िया एक प्रयोग है, एक स्ट्रक्चर है जिसके माध्यम से आप English के मैक्सिमम सेंटेंसेस बोल सकते हैं। मैं जाया करता था, मैं खाया करता था, मैं पिया करता था, मैं दौड़ा करता था, तो यूज्ड टू लगा के इस प्रकार के सेंटेंस बोले जाते हैं। तो वही कोई कह रहा है कि मेरे जो ग्रैंडफादर हैं वो रोज़ सुबह टहला करते थे, टहलने जाया करते थे। चलिए अब अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला आपको फिल इन the blank से खाली जगह भरना है। My sister unlike my brothers dash to have a career in engineering. बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहाँ पर यहाँ पर लॉजिक लगाना होगा आपको और बताना होगा कि कौन सा क्वेश्चन सही है आपके प्रेजेंस ऑफ माइंड के अकॉर्डिंग क्या हो सकता है। यहाँ पर आपके सामने ऑप्शन है वांट्स, वांट, विश, एस्पायर। क्या हो जाएगा? अगर आपको लग रहा है कि सर ऑप्शन नंबर ए तो बिल्कुल सही लग रहा है, वांट्स होगा। अब ये क्यों होगा, देखिए जब भी आपको ये लाइक अनलाइक दिखा तो आपके माइंड में एक बत्ती जली होगी और आपको पता चला होगा कि सर ने आपको पहले बताया था कि कोई भी जब दो subject as well as along with, together with, like unlike जैसे चीज़ों से जब जुड़ते हैं तो जो वर्ब आती है वो पहले सब्जेक्ट के अनुसार आती है। जो मेन वर्ब आएगी वो पहले सब्जेक्ट के अनुसार आएगी। तो my sister singular है, तो सिंगुलर के अकॉर्डिंग यहाँ पर सिंगुलर हेल्प जो वर्ब आएगी वो वांट्स होगा। वांट्स चूंकि सिंगुलर है, बाकी के सब प्लूरल हैं। जो कोई भी जो शब्द होता है ना वो जो उसका बेसिक फॉर्म होता है वो प्लूरल होता है। जैसे कि वांट, वांट एक प्लूरल है तो यहाँ पर वांट्स लगा, ये सिंगुलर है। यहाँ पर इसके अकॉर्डिंग आएगा, सिंगुलर होगा। यहाँ पर my brothers के अकॉर्डिंग नहीं आएगा, बल्कि my sister के अकॉर्डिंग आएगा। ऑप्शन नंबर ए सही है। उम्मीद है कि आपके पास डाउट भी नहीं रहा होगा। अगर किसी भी क्वेश्चन को लेकर डाउट होगा तो आप Instagram पे पूछ सकते हैं व्यक्तिगत, फिर से वहां पर आपको क्वेश्चन का आंसर समझा दिया जाएगा। चौथा क्वेश्चन यहाँ पर आपके सामने है, सिमिलर वर्ड आपको बताना है। ऑपुलेंट, ऑपुलेंट का मतलब होता है, मतलब तो नहीं बताना चाहिए, चलिए बाद में बताएंगे, थोड़ा सा आपको समय दे देते हैं, मतलब बता देंगे तो आप तुरंत इसका आंसर बता देंगे। ऑपुलेंट का सिमिलर वर्ड, सिमिलर मतलब होता है साइनोनिम, क्या हो सकता है? देखिए आपके सामने ऑप्शंस बहुत हैं, कंफर्टेबल और हार्ड वर्किंग, ऑब्सक्योर, रिच, क्या हो सकता है? चलिए बताते हैं। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, रिच मतलब अमीर होता है या कि फिर धनी, और ऑपुलेंट का मतलब भी होता है अमीर या कि फिर धनी।
अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। ज़्यादा समय नहीं मिलेगा आपको किसी भी क्वेश्चन पे। फिर सिमिलर वर्ड बताना है, साइनोनिम बताना है। वर्ड आपके सामने है स्प्यूरियस, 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 स्प्यूरियस। इसका मतलब क्या होता है? अगर इसका आपको मतलब पता चल जाएगा तो कौन सा ऑप्शन सही है ये भी पता चल जाएगा। मतलब बताएंगे आंसर के साथ, तब तक आप देखते रहिए कौन सा ऑप्शन सही है। स्प्यूरियस का मतलब होता है जाली या कि फिर नकली। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। फेक का मतलब भी होता है जाली या कि फिर नकली। ये दोनों एक दूसरे के साइनोनिम हो जाएंगे। साइनोनिम मीन्स सिमिलर वर्ड। अब जो वर्ड आपके सामने आ रहा है उसका आपको अपोजिट बताना है। क्वेश्चन को कभी भी एग्जाम में सॉल्व करने से पहले आइए देखते हैं, यहाँ पर, अ, इनविंसिबल लिखा हुआ है, इसका बताइए अपोजिट। हाँ, तो मैं कह रहा था कि क्वेश्चन को एग्जाम में सॉल्व करने से पहले आप इंस्ट्रक्शन को ज़रूर पढ़ेंगे कि एंटोनिम बोल रहा है कि साइनोनिम। कई बार होता है कि बच्चे साइनोनिम की जगह एंटोनिम करके आ जाते हैं और उनका नंबर काट लिया जाता है। ये बहुत बार देखने को मिला है। इनविंसिबल का मतलब होता है अजेय यानी कि अपराजेय। यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा पावरलेस। जिसके पास पावरलेस नहीं है वो, जिसके पास पावर नहीं है that is powerless यानी कि असमर्थ। और इनविंसिबल का मतलब होता है अजेय, जो अजेय है, अजेय है तो डेफिनेटली उसके पास पावर है, ठीक है। तो यहाँ पर इसका जो उल्टा हो जाएगा वो पावरलेस हो जाएगा। इनविंसिबल मीन्स इसका उल्टा पावरलेस। अगला आपको फिर अपोजिट बताना होगा, बहुत ही इजी वर्ड है, असेंड। क्या हो जाएगा? असेंड का उल्टा यानी कि एंटोनिम यानी कि अपोजिट। असेंड का मतलब ऑप्शन आपके सामने है, वेरी इजी ये क्वेश्चन है और इंपॉर्टेंट भी। यहां पर अगर आपको लग रहा है कि ऑप्शन नंबर बी तो बिल्कुल सही लग रहा है, छोटा सा क्वेश्चन है, ज़्यादा समय नहीं देंगे। असेंड का उल्टा डिसेंड, असेंड का मतलब होता है बढ़ते हुए क्रम में, ठीक है, और डिसेंड का मतलब होता है घटते हुए क्रम में या कि फिर उतरना। असेंड मतलब चढ़ना, असेंड मतलब चढ़ना और डिसेंड मतलब उतरना। क्वेश्चन ईजी था लेकिन इंपॉर्टेंट था। अगला इडियम से आपके सामने क्वेश्चन आ चुका है, रन आउट ऑफ स्टीम। कितना बढ़िया बात कही गई है, run out of steam, that is very important idiom for your exam. उम्मीद है कि आप इसका आंसर देख रहे होंगे और सभी ऑप्शंस को पढ़ रहे होंगे, समझ रहे होंगे, सोच रहे होंगे, विचार रहे होंगे और आपके दिमाग में प्रेशर चल रहा होगा कि कौन सा सही हो सकता है। और आपको जो सही आंसर बताना है वो हमें जब हम ऑप्शन बताएंगे उससे पहले बताना है। तो आपके माइंड में ये भी डर होगा कि सर ना बता दें, उससे पहले हम बता दें। वीडियो को आप कभी भी स्टॉप मत करिएगा, हमारे साथ साथ चलिएगा, इससे आपकी स्पीड बढ़ेगी और एक्यूरेसी भी बढ़ेगी। यहाँ पर अगर सही ऑप्शन आपको लग रहा है option number A to lose impetus और इंथुजियाज्म, तो बिल्कुल सही लग रहा है। इसका मतलब होता है रन आउट ऑफ स्टीम का मतलब होता है शक्ति, शक्ति यानी कि इम्पेटस का मतलब होता है शक्ति और इंथुजियाज्म का मतलब होता है उत्साह, यानी कि शक्ति और उत्साह खत्म होना, run out of steam. So dear student, never run out of steam. अपना जो कभी भी शक्ति और उत्साह खत्म होने मत दीजिएगा, ठीक है। आप किसी को बोल सकते हैं कि don't run out of steam, मतलब कि अपना शक्ति और उत्साह खत्म मत करो। ऑप्शन नंबर ए बहुत ही इंपॉर्टेंट। अब अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ पर जो क्वेश्चन है, which is the best substitute of the phrase. यहाँ पर फ्रेज यानी कि वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन से इडियम, ये जो वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन है इसका एक बताना है कि आपको यहाँ पर कौन सा ऑप्शन सही होगा। To shut a door, window और lid forcefully and loudly, important है और पहले कई बार हम करा चुके हैं। क्या हो सकता है यहाँ पर, कहना है कि टू शट अ डोर यानी कि कोई भी दरवाजा बंद करना, दरवाजा, विंडो या कि फिर लीड, लीड का मतलब होता है ढक्कन, फोर्सफुली, फोर्सफुली बंद करना और लाउडली तेजी से बंद करना, क्या हो जाएगा? आपके सामने ऑप्शन है। और अगर आपको लग रहा है, लगने की क्या बात है, ये पहले बता चुके होंगे, एग्जैक्टली आपको आंसर पता होना चाहिए। ऑप्शन नंबर डी यहां पर सही हो जाएगा, टू स्लैम। स्लैम का मतलब होता है तेज आवाज के साथ बंद करना, तेज आवाज के साथ बंद करना, जैसे दरवाजे को धड़ाक से बंद करते हैं, ठीक है, तो इसको या खिड़की को धड़ाक से बंद करते हैं, तेज आवाज के साथ, फोर्सफुली एंड लाउडली, तो क्या हो जाएगा, टू स्लैम। इसको याद रखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है। अब अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन आपके सामने कह रहा है कि find the correctly spelled word as your answer. यहाँ पर करेक्टली स्पेल्ड यानी कि ये जो चार ऑप्शन दिए हैं इन चारों में से एक ही सही होगा और वो कौन होगा वो आप बताएंगे। चलिए आपके पास समय है, सभी स्पेलिंग्स को ध्यान से देखिए। एग्जाम में आ, मेरी बात को जरूर याद रखिएगा, आप इंस्ट्रक्शन ध्यानपूर्वक पढ़िएगा। कभी-कभी ये आ, जैसे करेक्टली स्पेल्ड पूछ रहा है ना, तो कभी-कभी मिस स्पेल्ड पूछता है, तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है। मिस स्पेल्ड का मतलब कौन सी स्पेलिंग गलत है और करेक्टली स्पेल्ड का मतलब कौन सी स्पेलिंग सही है। तो इन चारों ऑप्शन में कौन सी स्पेलिंग सही है आपको पता हो गया होगा। क्वेश्चन इजी है बहुत ही। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, piece, P I E C E, P I E C E, piece का मतलब होता है टुकड़ा। पीस का मतलब क्या होता है, टुकड़ा। तो डियर कैंडिडेट्स, ये 10 क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट थे और खास करके इसमें हमने मैक्सिमम आपको वोकैबुलरी सेक्शन का क्वेश्चन डाला था, क्योंकि हमें पता है कि आपका जो सबसे कमज़ोर सेक्शन है वो वोकैब वाला सेक्शन है। क्योंकि अगर आपका वोकैब मजबूत होगा तो आप कम से कम सात से आठ नंबर वोकैब के बूते पर ला सकते हैं। बाकी अगर ये जो सारी चीज़ें हैं इन वर्ड का आपको पता रहता है तो आठ नंबर के बाद आप चार से पाँच नंबर या कम से कम तीन से चार नंबर आप पैसेज से लाते हैं, वो भी पैसेज में भी आपको वोकैबुलरी बहुत ही काम आती है। तो आप आठ वो नंबर और तीन चार नंबर इधर से लाते हैं तो बारह तेरह नंबर आपका हो जाता है, जो कि आपके पासिंग मार्क्स से बहुत ही करीब है और ये मार्क्स आपको पास भी करा सकता है। बाकी आप Fill in the blanks find the error जैसे क्वेश्चन भी आप साथ ही साथ करते चल रहे हैं। तो ये सीरीज़ आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, हमेशा इसको ज़रूर ज्वाइन करें। प्रत्येक संडे को इसी प्रकार से टेस्ट होता है। अपनी राय आप कमेंट बॉक्स में दीजिएगा और साथ ही साथ अपना स्कोर बताइएगा कि आपका कितना आंसर सही हुआ अपने नाम के साथ। अगर आपका चैनल पे कुछ और नाम है तो उसके नाम के साथ अपना करिएगा। और साथ ही साथ जिन कैंडिडेट्स को लगता है कि हम जुड़ सकते हैं सर के साथ, तो आप डेफिनेटली कमेंट बॉक्स में जा करके, सॉरी डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा, आप उसको ज़रूर फॉलो कीजिएगा Instagram पे द Sudheer Pandey के नाम से। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।